राजधानी शिमला में गहराए जल संकट के कारण लोगों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। लोगों का कहना है कि उन्हें पानी की आपूर्ति चार से पाँच दिनों बाद मुहैया करवाई जा रही है। स्थानीय लोगों ने प्रशासन से इस दिशा में ठोस कदम उठाने की मांग की है। हालाँकि लोगों ने निजी व सरकारी निर्माण कार्यों पर 30 जून तक लगाई गई पाबंदी का स्वागत किया है।
पाँचवें दिन आ रहा है। पानी कितना स्टोर करके रखें, लेकिन वही समस्या का समाधान कहाँ होता है जब तक स्टोर पानी।
पानी की बहुत ज़्यादा समस्या आजकल आ रही है। शिमला के लिए वैसे वर्ल्ड बैंक ने एक 24 घंटे की सतलुज से पानी का मतलब नहीं वो आ, किया था कि भाई वो आना है और वो बिल्कुल तैयार है। पर अब सरकार में ऐसी कोई काम करने की हुई नहीं है, जज्बा ही नहीं है।
लगातार जो ये सूखे सूखा पड़ा है, इससे ना केवल शिमला के अंदर बल्कि पूरे हिमाचल के अंदर एक बहुत बड़ी त्रासदी के अंदर है। जितनी भी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के अंदर जितनी भी ये कॉन्ट्रैक्ट होने थे, जितने भी कार्य होने थे, उनको ख़त्म किया, वो भी कहीं ना कहीं जनता के लिए आने वाले समय के अंदर फ़ायदा होना है। लेकिन जो लगातार सूखा पड़ रहा है, उसके कारण जनता बेहाल है।
वहीं शिमला जल प्रबंधन निगम के प्रबंध निदेशक वीरेंद्र सिंह ठाकुर का कहना है कि राजधानी में शिमला जल प्रबंधन निगम द्वारा दो दिन छोड़कर पानी की आपूर्ति की जा रही है। उन्होंने कहा कि पेयजल परियोजनाएँ सूखने से जल आपूर्ति में कमी आई है। उन्होंने सतलुज नदी से शिमला जल प्रबंधन की परियोजना का हवाला देते हुए भविष्य में पानी की कमी से निपटने की भी बात कही है।
परंतु संकट जैसी कोई अभी स्थिति नहीं है। हम इसको अच्छे से जुडिशियसली जितना पानी आ रहा है उसको मैनेज करके लोगों में बांट रहे हैं तो ऐसी कोई संकट की स्थिति अभी नहीं है। लोगों को ठीक है, पिछले हफ्ते तक हम एक दिन छोड़कर पानी दे रहे थे, इस हफ्ते से हमने दो दिन छोड़कर पानी देना शुरू किया है और सफिशिएंट पानी लोगों को दे रहे हैं। पैनिक की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मुझे ऐसे लगता है कि दो तीन दिन में बारिश हो जाएगी और फिर समस्या का हमारा समाधान हो जाएगा। ये हम एक बड़ा प्रोजेक्ट बना रहे हैं रिवर सतलुज से, उसका लगभग 75 परसेंट काम पूरा हो चुका है। हमें विश्वास है कि अगली गर्मी आने से पहले वो पानी शिमला पहुँच जाएगा और कोई दिक्कत नहीं रहेगी।